Class 10th mathematics Prashnavali 13.2 जो कि पुरानी बुक में 14.2 के नाम से है। अगर आप नई बुक से पढ़ रहे हो तो आपको 13.2 देखने को मिलेगी और पुरानी बुक में 14.2 है। आज हम इस वीडियो में बहुलक निकालना सीखेंगे, बारंबारताओं का बहुलक निकालना सीखेंगे। देखिए, मैं जिस तरीके से बहुलक निकालना बताऊंगा ना, बहुत आसान है, बहुत ज़्यादा, यूट्यूब भर में कहीं भी आपको नहीं मिलेगा। मैंने खुद मेथड बनाया बहुत ही आसान तरीके से, ठीक है। एक क्वेश्चन को अगर आप समझ लेते हैं तो बहुलक कितने भी प्रकार के हों, देखिए एक मैं बता दूंगा पहला वाला, ये जितने भी हैं आप खुद कर सकते हैं, जितने भी हैं इसके, अरे कोई भी छः क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन अगर आप समझ गए ना तो इन सभी को उड़ा दोगे हवा में, हवा में, ठीक है। तो चलिए पहले क्वेश्चन को हम देख लेते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन हमारा कुछ इस तरीके से है कि निम्नलिखित सारणी किसी अस्पताल में एक विशेष वर्षा में भर्ती हुए रोगियों की आयु को दर्शाती है। ये हमें दिया गया है, आयु दी गई है इतनी और रोगियों की संख्या, यानी छः जो है रोगी वो पाँच से पंद्रह आयु वर्ष की हैं, ठीक है। ग्यारह जो रोगी हैं वो पंद्रह से पच्चीस साल के हैं, इस तरीके से है। उपरोक्त आंकड़ों के बहुलक और माध्य ज्ञात कीजिए। क्या करना है, हमें बहुलक निकालना है और माध्य भी निकालना है। मैं आपको बहुलक निकालना बताऊंगा, माध्य अगले वीडियो में और माध्य तीसरे वीडियो में बता दूंगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं इसको उतार लेता हूं, उसके बाद मैं क्वेश्चन को मैंने उतार लिया है बढ़िया तरीके से आप लोगों के लिए। वीडियो में आगे बढ़ूँ इससे पहले चैनल को जो है सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर देना, पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर दो, इंपॉर्टेंट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेंगी, ठीक है। चलिए देखिए इसमें क्या है, बहुलक हमें निकालना है। ये हमें एक बारंबारता सारणी दी हुई है, तो इधर देखिए ये वर्ग अंतराल है, इधर हमें बारंबारता दी हुई है, तो याद रखना बारंबारता इधर वाली जो होती है ना एफ होती है, ठीक है, एफ होती है, ठीक है। अच्छा बहुलक निकालना है तो सबसे पहले बहुलक निकालने के लिए फार्मूला क्या होता है, देखो बहुलक निकालने के लिए जो फार्मूला होता है वो देखिए, बहुलक बराबर होता है L plus F one minus F zero बटा two F one minus F zero minus का एफ टू गुणा में एच। ये जनरली हम फार्मूला यूज़ करते हैं बहुलक निकालने के लिए। यहाँ पर हमें L, F one, F zero, H वगैरह एफ टू की ज़रूरत पड़ेगी। अब ये कहाँ से मिलेंगे, यही ट्रिक है भाई, यही निकालना है बहुत आसान तरीके से। देखिए कैसे, सबसे पहले मुझे चाहिए एफ वन, तो मैं एफ वन यहाँ पर निकाल लेता हूँ। देखिए एफ वन निकालना कैसे है, एफ वन का मतलब नंबर वन पे जो सबसे ज़्यादा हो, एफ में जो सबसे ज़्यादा हो वही एफ वन है। तो एफ में सबसे ज़्यादा क्या है, आपको के तेईस है भैया, तो एफ वन भी तेईस हो गया, एफ वन तेईस हो गया। उसके बाद देखिए क्या है, एफ जीरो और एफ टू, तो एफ वन के ठीक ऊपर वाला एफ जीरो होगा और एफ वन, एफ वन के ठीक नीचे वाला एफ टू होगा, जीरो एक दो इस तरीके से। अब आगे देखिए, आगे हमें ज़रूरत पड़ेगी किसकी, यल की। अब भाई यल तो बहुत आसान है, एफ वन के सामने वाला एल होता है, तो एल हमारा कितना हो जाएगा, पैंतीस हो जाएगा, एल पैंतीस हो गया। उसके बाद हमें ज़रूरत पड़ेगी एच। एच का मतलब होता है अंतर, सिंपल बात मैं बताऊं अपने भाषा में तो अंतर, इन सब में कितने कितने का अंतर है, पाँच में और पंद्रह में दस का अंतर, पंद्रह से पच्चीस में दस का अंतर, जनरली आप देखेंगे तो सब में दस दस का अंतर है, यानी कि भैया एच हमारा दस हो जाएगा। एफ वन कितना हो जाएगा, एफ वन हमारा तेईस हो जाएगा, ठीक है, और एफ जीरो इक्कीस हो जाएगा, इक्कीस है भैया, इक्कीस है, इक्कीस हो जाएगा, और जो एफ टू होगा वो हमारा चौदह हो जाएगा। अच्छा, और एल कितना होगा, एल हमारा पैंतीस है। अब ये मान मिल गए, अब भाई निकाल लो बहुलक वाला फार्मूला क्या था, बहुलक वाला ये फार्मूला था ना, तो इसमें रख दो। देखिए पहले बहुलक बराबर, बहुलक बराबर देखिए क्या है एल, अब इसमें एल कितना है पैंतीस है, तो पैंतीस लिख दो, plus F one, F one कितना है तेईस है, मान रख रहा हूँ जस्ट, एफ जीरो इक्कीस है बटा two F one, F one हमारा कितना है तेईस है, minus F zero, F zero हमारा इक्कीस है, minus F two, F two हमारा चौदह है, गुणा एच, एच हमारा कितना है दस है, देख लीजिए दस है, चलिए भाई दस है, है कि नहीं। अब इन मानों को रख दिया है, अब सोल्व कर दो, आंसर आपका आपके सामने प्रकट हो जाएगा। कैसे देखो, बहुलक बराबर देखिए पैंतीस प्लस तेईस से इक्कीस गया बचा दो, तेईस दूना देखिए दो तीन छः, दो दूना चार, छियालीस माइनस इक्कीस माइनस का चौदह। कमेंट कीजिएगा कि इससे पहले किसी ने आपको ऐसा बताया, नहीं बताया हुआ, खुद का बनाया हुआ है भैया, खुद का। दो बटा छियालीस से इक्कीस घटाओ भाई, हम मैं घटा लेता हूँ यहाँ पर, देखिए छियालीस माइनस इक्कीस माइनस चौदह, छियालीस माइनस इक्कीस माइनस चौदह करेंगे तो आपको मिलेगा ग्यारह गुणा दस। चलो सिंप्लीफाई करता हूँ जल्दी जल्दी, दस दूना बीस बटा ग्यारह। सबसे पहले गुणा करनी होती है बोर्ड मास के नियम के हिसाब से। इसके बटे में कुछ नहीं तो वन, इधर गुणा कराएंगे यहाँ पैंतीस की, पैंतीस की गुणा करानी है मैनू ग्यारह से, मुझे मिलेगा तीन सौ पचासी, बीस इक्कम बीस, ग्यारह इक्कम ग्यारह। अब भाई जोड़ दो, मज़ा आ रहा है इन सवालों को करते हुए, सही बताऊं तो बहुत मज़ा आता है। बीस जोड़ना है मुझे तो मुझे मिलेगा भाई चार सौ पाँच, भाग दे दो इसको ग्यारह से, तो अपने पास जो आया बहुलक वो आया है छत्तीस पॉइंट आठ एक आठ एक। भाई इस तरीके से हमारा आ गया बहुलक आ गया भाई, कितना आ गया छत्तीस पॉइंट आठ एक आठ एक आठ एक चलता रहेगा, ठीक है। इस तरीके से क्वेश्चन खत्म। बहुलक आपको निकालना आ गया होगा, मैं गारंटी ले सकता हूँ, बहुलक निकालना बहुत आसान है। अगले वीडियो में हम आपको माध्य और माध्यक बता देंगे, ठीक है। माध्य के लिए एक स्पेशल वीडियो, माध्यक के लिए एक स्पेशल वीडियो। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दो और कमेंट में बताना कि आपको किसी ने ऐसी ट्रिक पहले बताई। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय राम जी की।